हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आप सभी आज मैं आपको लॉंगलता की रेसिपी बताने जा रही हूँ जो खाने में बहुत टेस्टी होता है फ्रेंड्स इसे एक बार आप अपने घर में जरूर ट्राई कीजिएगा तो चलिए बनाते हूँ फ्रेंड्स एक बाउल लेंगे उसमें मैदा किसी अस्टेनर के हेल्प से च्छांगेंगे फ्रेंड्स अब मिल्ट किया हुआ घी एड्ड करेंगे इससे आपका डोग सॉप्ट और लचलीला बनेगा फ्रेंड्स अगर आपके पास भी नहीं है तो आपके वाइल का विश्क्माल कर सकते हैं फ्रेंड्स अब थोड़ा थोड़ा पानी लेकर एक सक्ट डोग तयार कर लिए इसमें मुझे एक कप पानी लगा प्रेंड्स अब उसमें थोड़ा सा गी लगाकर उसको दस पंदा मेर का रिष्ट देंगे और साइड में रख देंगे एक कटोरी मावा लेंगी उसमें थोड़ा सा इलांची पॉड़र एड़ करेंगी इलांची पॉड़र से आपका मावा में एक अच्छा सा फ्लेवर आए रहा प्रेंड्स हम मावे की छोटी छोटी लोई पयार कर लेंगे कर लेंगे लोटी आपका सा कपा एककी एलांची पॉड़र कु憐 है उन्ही आपका का कर दो हमिदा तरोटी Even the Geek दो बड़र कर indifferent reicht कि गए में उन्हीं उन्हीं जापकी उन्हीं दो प्रेंपकी यज़र आपका अब देखिए डोक इतना इस सॉफ्ट है और लचीना है इसका थोड़ा सा और मुसाज करते हुआ अब इसकी छोटी छोटी लोई तयार कर लेंगे और माज़ देखिए रषक है अब राघ्टी अब रात राध वसाया है फ्रेंज अपेलन की वेल्प से लोई का एक पूटी के तरहा पेल लेंगे प्रेंज ना जाधा मोटा पेलिएगा और ना ही जाधा पतला मेडियम रखेगा अब मावे को वीच में रखकर इसको फोल्ड कीजिएगा जैसा हम कर रहा है वैसा ही कीजिएगा फ्रेंज फ्रेंज अब लॉंग लीजिएगा और लॉंग को वीच में सेट कर दीजिएगा फ्रेंज अमारा सेपर तयार हो गया फ्रेंज ऐसा ही कीजिएगा प्रेंज अप्सास नहीं बनाएंगे उसमें एक कप चीनी एड़ करेंगे और एक कपान एड़ करेंगे और उसको हाई ख्लेम पर चीवे को गलेंगे प्रेंज अब उसमें लैंसी बॉदर एड़ करेंगे उसके आपका चासनी में नया फ्लेवर आएगा प्रेंज चिपचिपाम होने के बाद चासनी को साइड में ठंडा होने के लिए रखतेंगे प्रेंज फिक पायान देंगे उसमें वाईल डालेंगे वाईल को गर्म होने पर उसमें लम्ला तक प्राइट देंगे प्रेंज वाईल को जाड़ गर्म नक कीजिए प्रेंज टाम टाम पर लंग मथा को उलब खेर करेंगे रहाँ ठाम ब्रेंज लॉंड़ को गोल्डिन ब्राओन हमें टक पेल लेगा जब लॉंग लटाट गॉल्डेन ब्राउन हो जाए तो उसे निकाल कर डायरेक्ट चास्नी में डिप कर दीजेगा जब लॉंग लटाट चास्नी सोक ले तो उसे बाहर निकालेगा इसके लिए आपको दस्पंगा निकालेगा अब उसको प्लेटिंग करेंगे इसके लिए एक प्लेट लेंगे उस पे लॉंग निकाल लेंगे अब उसको गार्निसिंग करने के लिए नारेल का बुरादा ची रख देंगे प्रेंट्स हमारा लंगलता तयार है अगर आप मेरी चैनल पे नहीं है तो प्लीज सेस्क्राइब और लाइक कीजिए थैंक्ली बाब बाय टेक केर प्रेंगे